साइन की हमने नॉर्मल वैल्यू जैसे मैंने आपको बताया था 30 डिग्री 60 डिग्री 90 डिग्री 45 डिग्री इसके मल्टीपल में भी हमने देख लिए थे बट मैं आपको थोड़ी सी एक अनयूजुअल वैल्यू बता रहा हूँ तो जो आपको बहुत ज़्यादा फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काम आएँगी। जैसे एक थीटा है 37 37 डिग्री और थीटा 53 डिग्री। तो इनकी बच्चों वैल्यू अप्रॉक्स ऑलमोस्ट क्लोज होती है साइन 37। तो साइन 37 की वैल्यू आप ऑलमोस्ट इक्वल लेंगे थ्री बाई फाइव के, वहीं पर कॉस 37 की वैल्यू ऑलमोस्ट इक्वल होगी फोर बाई फाइव। और इन दोनों से आप डिड्यूस कर सकते हो कि टेन थर्टी सेवन की वैल्यू थ्री बाई फोर हो जाएगी। वहीं पर आप साइन 53 की वैल्यू, साइन 53 डिग्री की वैल्यू आप निकालेंगे तो ये आपकी फोर बाई फाइव आती है, जो कि कॉस 37 के इक्वल होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि cos 90 minus theta is sine theta, तो उससे आप निकाल सकते हो, देखो, ठीक है ना। सो देन आप कॉस 53 की वैल्यू, कॉस 53 की वैल्यू बच्चों साइन 37 के इक्वल होगी, तो ये कितनी आ जाएगी, ये थ्री बाई फाइव आ जाएगी। और अगेन आप टेन फिफ्टी थ्री की वैल्यू निकाल सकते हैं, टेन फिफ्टी थ्री की वैल्यू फोर बाई थ्री हो जाएगी। तो बच्चों ये भी निकाल सकते हो कि टेन थर्टी सेवन की वैल्यू कॉट फिफ्टी थ्री के इक्वल होगी और टेन फिफ्टी थ्री की वैल्यू कॉट थर्टी सेवन के इक्वल होगी। एंड सिमिलरली आप क्या कर सकते हो, सीकेंट थीटा, सीकेंट थर्टी सेवन और कोसिकेंट थर्टी सेवन, इन सब की वैल्यू निकाल सकते हो। तो ये फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत यूजफुल वैल्यूज़ हैं और ये हमें टाइम टू टाइम रिक्वायर्ड होगी। तो बच्चों इनको आप याद कर लें, बहुत अच्छी तरह याद होनी चाहिए, क्योंकि ये हम क्वेश्चंस में बहुत फ्रिक्वेंटली फिजिक्स में बहुत यूज़ करते हैं इसको, ठीक है। इससे आगे हम फिर कुछ फॉर्मूलेज देख लेते हैं जो कंपाउंड एंगल फॉर्मूले हैं, जैसे कि sine A plus B. Sine A plus B का जो बच्चों फॉर्मूला होता है वो होता है sine A cos B, sine A cos B plus cos A sine B, cos A sine B. तो यहाँ पर बच्चों किसी भी एंगल को आपने सम में ब्रेक कर दिया, तो इसका एक एग्जाम्पल मैं बना बताता हूँ, जैसे कि इससे क्या फ़ायदा होता है। जैसे कि आप ना साइन 60 की वैल्यू या फिर जैसे साइन 60 की वैल्यू अगर लेना चाहें या फिर साइन 45 की वैल्यू लेना चाहें या फिर साइन 90 की वैल्यू लेते, लेट से मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूँ साइन 90। साइन 90 डिग्री आपको पता है, तो मैं साइन 90 डिग्री को कैसे लिख सकता हूँ, साइन 60 डिग्री प्लस 30 डिग्री, ठीक है बच्चों। तो साइन 60 प्लस 30 लिख सकते हैं। तो अब इसको हम ब्रेक कर सकते हैं साइन 60 साइन ए, यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी है 60 और बी क्या है 30, तो यहाँ पर कॉस 30 plus cos 60 and sine 30। यहाँ हमने ए क्या लिया हुआ है, यहाँ पर ए की वैल्यू हमारी 60 हो गई और बी की वैल्यू 30, तो sine A cos B cos A sine B. तो अब हम इसको वेरीफाई करके देखते हैं कि क्या हमारा ऊपर वाला फॉर्मूला सही है। तो आप देखो एल एच एस में आपको वैल्यू ऑलरेडी पता है, ये 1 आती है, और आर एच एस में अगर आप देखेंगे साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू और कॉस 30 की वैल्यू भी रूट थ्री बाई टू होगी। अगेन फिर कॉस 60 की वैल्यू वन बाई टू होती है और साइन 30 की वैल्यू भी वन बाई टू। आप इसको निकाल लेंगे, root three into root three कितना हो जाएगा, थ्री बाई फोर प्लस ये कितना हो जाएगा वन बाई फोर, दोनों को ऐड करोगे फोर बाई फोर, तो आर एच एस में आपको वैल्यू 1 मिल गई। तो इस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट एंगल्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। यानी कि इस पर और एक्सरसाइज करें तो इस फॉर्मूले के बहुत अच्छी तरह याद करना है बच्चे, बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है ये और बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होती है ये मैथ्स में भी और आपके फिजिक्स में भी, दोनों में इसकी रिक्वायरमेंट होती है। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकता है find the value of sine 75। अब बच्चों 75 डिग्री की बड़ी अनयूजुअल वैल्यू है, तो 75 डिग्री की हम कैसे निकाल सकते हैं, हम इसको ब्रेक कर सकते हैं दो नोन वैल्यूज में, साइन 30 प्लस साइन 45। आप अगर इसकी वैल्यू, अब हमारे लिए इजी हो जाएगा क्योंकि हमको ये फॉर्मूला पता है, ये फॉर्मूला पता है तो हम इसको क्या ले सकते हैं, sine 30 cos 45 plus cos 30 sine 45। तो आप इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। साइन 30 की वैल्यू बच्चों सबको याद रहनी चाहिए, कॉस 45 की वैल्यू तो बहुत इजी होती है, फिर अगेन कॉस 30 की वैल्यू आपको पता है और साइन 45 की वैल्यू, ठीक है। अब आप देखेंगे कि बच्चों यहाँ पर डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर डायरेक्टली ऐड हो जाएगा। तो आप इसमें लिख सकते हो sine 75 degree, sine 75 degree equals to ये हो जाएगा 1 प्लस रूट थ्री अपॉन टू रूट। अगर इसको सिंप्लीफाई आप करना चाहते हैं तो रूट टू से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ रूट टू मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ रूट टू, तो बच्चों ये रूट टू और रूट टू क्या बन जाएगा, ये टू बन जाएगा और टू, तो नीचे डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, this will be root two multiply किया और रूट थ्री और रूट टू मल्टीप्लाई करके ये रूट सिक्स हो जाएगा। बच्चों आप समझ रहे हैं ना, मैंने यहाँ रूट टू मल्टीप्लाई किया ऊपर न्यूमरेटर, तो ये रूट टू हो जाएगा, रूट टू इंटू वन और root two into root three root six हो जाएगा, और आपके डिनोमिनेटर में कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। दोनों वैल्यू सेम है। इस तरह से आप साइन 75 डिग्री की वैल्यू निकाल सकते हैं। बच्चों इस फॉर्मूले से हम इसके डिफरेंट वर्जन देखते हैं। डिफरेंट वर्जन क्या होते हैं? देखो, दूसरा फॉर्मूला, ये हमारा फॉर्मूला नंबर वन था। तो मैं ऐसे कई सारे फॉर्मूले आपको बता देता हूँ। जैसे कि दूसरा फॉर्मूला अगर हम देखेंगे तो आप देखेंगे साइन, वैसे तो आप इसको खुद डिड्यूस कर सकते हैं, प्लस बी की जगह माइनस बी ले लेंगे आप, और इसमें आप देखेंगे कि ये अंतर आया है साइन ए कॉस बी, और यहाँ पर जो प्लस साइन आ रहा था उसकी जगह माइनस साइन आ जाएगा, कॉस ए साइन बी, ये फॉर्मूला आ जाएगा। इस तरह से हम कॉस में भी लिखते हैं, कॉस में भी लिखते हैं। कॉस में क्या लिखते हैं? Cos A plus B. Cos A plus B का फॉर्मूला बच्चों थोड़ा सा ये है, इसमें कॉस पहले आएगा, कॉस ए कॉस बी, और यहाँ पर देखो आप देखोगे यहाँ पर अगर प्लस है तो इनके बीच में माइनस आएगा, आप देख सकते हो यहाँ पर minus sine A sine B, आप इसको याद कर लेना। तो यहाँ पर पहले कॉस आएगा, बाद में साइन आएगा, ठीक है। और फिर आपका फोर्थ फॉर्मूला इसी से आप डिड्यूस कर सकते हो, cos A minus B. Cos A minus B की वैल्यू बच्चों यहाँ पर क्या हो जाती है, कॉस ए कॉस बी, और चूंकि ये ए माइनस बी है तो यहाँ पर प्लस आ जाता है, तो ऑपोजिट होता है साइन ए साइन। बच्चों इससे क्या कर सकते हो आप, इन दोनों इक्वेशन को दोनों को ऐड करो, तो दोनों को ऐड करोगे तो एक और चीज़ आपको मिल जाएगी। आपको क्या मिल जाएगा, cos A plus B plus cos A minus B. So ऐसे इनके डिफरेंट कॉम्बिनेशन से आप देखेंगे ये कैंसिल हो जाएंगे, अगर इन दोनों को ऐड करें तो ये दोनों सेम है और ऐड हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा आपका two cos A B, two cos, ठीक है। तो बाकी आप इसमें साइन में भी ऐड कर सकते हो, जैसे कि मैं आपको ये दोनों फॉर्मूले अगर बताएं, जैसे कि एक फॉर्मूला ये था हमारा, ये एक नया फॉर्मूला बन जाता है, आप इसको भी याद कर सकते हैं। और एक और फॉर्मूला जैसे हमारा साइन ए प्लस बी था, आप साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी इन दोनों को भी ऐड कर सकते हो, तो ये हो जाता है sine A cos B plus cos A sine B, और यहाँ से ये हो जाता है sine A cos B minus cos A sine B. तो बहुत इजीली आप इन दोनों को ऐड कर सकते हो। ऐड करोगे तो ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा और ये दोनों ऐड हो जाएंगे, तो आपको अगेन ये फॉर्मूला मिल जाएगा साइन ए प्लस बी, ठीक है, प्लस साइन ए माइनस बी। तो इन दोनों को ऐड करोगे तो आप ये देखोगे two sine A cos B बन जाएगा। तो ये कई तरीके से इसको मैथमेटिक्स में इसमें डिटेल में जाते हैं, लेकिन हम बहुत डिटेल में नहीं जाएँगे, इनकी हमें बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, कभी रिक्वायरमेंट हो सकती है तो ये भी एक नए फॉर्मूले के रूप में देखे जाते हैं। आप इनको एज ए फार्मूला भी याद कर सकते हो, तो कई बच्चे इसको फॉर्मूले की तरह याद कर लेते हैं। आप इसको फॉर्मूला भी या फिर डिड्यूस करना देख सक, सीख सकते हो कि कैसे इसको निकाला जा सकता है, ठीक है। लेकिन आपको ये ए साइन ए प्लस बी, ये चार फॉर्मूले तो बहुत ही बेसिक हैं, ये चार फॉर्मूले बहुत ही बेसिक है, ये याद होने चाहिए किसी भी। अब बच्चों इन चार फॉर्मूलों पर बेस्ड जैसे कि एक आता है, अगर आपका a equals to be है तो साइन ए प्लस बी क्या हो जाएगा, साइन ए प्लस बी क्या हो जाएगा, साइन ए इंटू ए यानी कि साइन टू ए हो जाएगा, साइन टू ए। तो ये आपको याद रखने की जरूरत है। तो बच्चों हमने क्या लिखा था, sine sine A cos B, तो यहाँ पर कॉस ए हो जाएगा। दूसरा टर्म भी क्या आएगा, कॉस ए साइन बी और साइन ए बी की वैल्यू तो ए के बराबर है, तो आप देखेंगे कि साइन टू ए की वैल्यू, साइन टू ए की value two times sine A cos A आ जाती है। ये बात समझ में आ रही है? तो बच्चों ये वैल्यू भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। वह हालाँकि ये आया फॉर्मूला ऊपर वाले से ही है, आपको अगर ऊपर वाला ए प्लस बी याद है तो इसको आप इजीली निकाल सकते हैं। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट एक और आता है वो आता है cos two A. Cos two A में जैसे आपने cos A equals to B में कॉस ए प्लस बी लिखा था तो आपने कॉस ये हो जाएगा, तो वहाँ पर हमने लिखा था कॉस टू ए, हमने लिखा था कॉस ए कॉस बी यानी कि कॉस ए और बी की जगह भी कॉस ए आएगा minus sine A sine B और बी की जगह क्या है ए है, तो आपका ये फॉर्मूला बन जाएगा cos square A minus sine square A. तो कॉस टू ए आ गया। ये कुछ एक फॉर्मूले हैं, अभी बहुत बेसिक हमें यूज आएगा। अब बच्चों इसके कई फॉर्म होते हैं, जैसे कि आप कॉस स्क्वायर को आपने ये आइडेंटिटी पढ़ रखी होगी कि sine square A equals to one minus cos square A और दूसरी cos square A equals to one minus sine square. ये आइडेंटिटी बच्चों को टेंथ में पता होती है। तो इसको अगर हम कॉस स्क्वायर ए को साइन में अगर चेंज करें तो कॉस टू ए का जो फॉर्मूला हमें मिल जाता है वो cos two A equals to cos square को आप क्या लिख दोगे, one minus sine square A minus sine square. ये क्या है बच्चों, ये कॉस को हमने चेंज कर दिया, तो आपको जो फाइनल फॉर्मूला बन जाएगा one minus two sine square.
ठीक है बच्चों, ये कॉस टू ए का फॉर्मूला है। अच्छा, दूसरे तरीके से क्या कर सकते हैं हम, साइन स्क्वायर ए को कॉस स्क्वायर ए के टर्म्स में चेंज कर सकते हैं, यानी कि आपको ये फॉर्मूला भी मिल सकता है, cos square A minus one minus cos square. तो आप देखेंगे कि ये वैल्यू यहाँ चेंज हो जाएगी, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two cos square A minus one. तो ये भी कॉस टू ए की वैल्यू है, सारी वैल्यू कॉस टू ए की है। तो कॉस टू ए के कई फॉर्म होते हैं, आप इसको याद कर लें तो बहुत अच्छा होगा। तो आप यूज़ करते जाएँगे आपको याद हो जाएगा। तो कॉस टू ए के कई फॉर्म रहेंगे, एक फॉर्म तो ये हो गया बच्चों, ठीक है, दूसरा फॉर्म ये हो गया, तीसरा फॉर्म ये हो गया। अब इससे ये फॉर्मूले से, ये फॉर्मूले से क्या होता है कि अगर हम इसको थोड़ा सा रीअरेंज करें, यानी कि इसको आप रीअरेंज करें तो आप लिख सकते हो two sine square A equals to one minus cos two A. तो ऐसे करके भी याद कर लेते हैं। और अगर आप इसको रीअरेंज करें तो आपको ये मिल जाएगा formula two cos square A equals to one minus cos one plus cos two, ठीक है ना, वन प्लस कॉस टू। तो आप ये देखो दोनों में थोड़ी सी सिमिलैरिटी सी आई है, two sine square A is one minus cos two A और two cos square A is one plus cos two. तो ये हमारे बहुत बेसिक्स फॉर्मूले हैं, ये आप सब लोगों को याद रखने हैं। बच्चों इसके बाद हम जैसे हमने फॉर्मूले वगैरह साइन ए माइनस बी के और साइन ए प्लस बी के फॉर्मूले, तो उनकी एप्लीकेशन हम देख सकते हैं। एप्लीकेशन में फर्स्ट पार्ट देखते हैं कि जैसे हमें अगर वैल्यू निकालनी है कॉस 15 डिग्री, कॉस 15 डिग्री या साइन 15 डिग्री की वैल्यू, तो हम कैसे निकाल सकते हैं। तो बच्चों इसके दो तरीके हैं, या तो आप इसको कॉस 60 माइनस 45 डिग्री लिख सकते हो, ठीक है, या फिर आप इसको कॉस 45 माइनस 30 डिग्री लिख सकते हो। तो एक तरीका मैं आपको करके दिखा दूँगा, दूसरा तरीका आप, अ, होमवर्क में कर सकते हो। और मैं दूसरा तरीका कर, तो कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, कॉस 45 कॉस 30 प्लस आएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस होता है कॉस में, तो यहाँ पर प्लस आता है, साइन 45 साइन 30। ये बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर इसकी वैल्यू होती है वन बाई रूट टू और कॉस थर्टी की value root three by two होगी। अगेन आप देखेंगे साइन फोर्टी फाइव की value one by root two और साइन थर्टी की value one by two. Again आप देखेंगे डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, तो अगेन ये वैल्यू भी टू रूट टू।
तो बच्चों कॉस 15 की वैल्यू, कॉस 15 की वैल्यू आप 90 माइनस थीटा से भी निकाल सकते हैं। साइन 90 माइनस 75 डिग्री, ठीक है, साइन 90 माइनस 75 डिग्री, तो इसको आप क्या लिख सकते हो, कॉस 75 डिग्री लिख सकते हो। जैसे हम इसको, हमने साइन 75 डिग्री की वैल्यू निकाली थी, साइन 75 डिग्री हो जाता है साइन 90 माइनस 15 डिग्री, ये हो जाता है कॉस 15। तो बच्चों हमने जो साइन 75 डिग्री की वैल्यू निकाली थी वही कॉस 15 डिग्री की वैल्यू आ रही है, तो आप ऐसे भी देख सकते हो, हमने ये चेक भी कर लिया है। दूसरा तरीका ये है, आप इससे इसकी वैल्यू निकाल सकते हो कॉस 15 डिग्री। दूसरा, आपको जैसे पूछ लिया जाए कि भाई आप निकालो साइन पाई बाई एट वैल्यू होती है, पाई बाई एट होता है हमारा 22.5, यानी कि 45 बाई टू डिग्री, यानी कि 22.5। तो बच्चों इसको प्रोसीड करने के लिए कैसे करते हैं, तो हम इसमें ये हेल्प लेते हैं कि जो two sine square A, two sine square A is one minus cos two. हमने क्या करना है, हमने देखो हमें 45 डिग्री की वैल्यू पता है, 45 बाई टू की हमने निकालनी है, ठीक है। या तो आप ये तरीका यूज करेंगे, या अगर यहाँ पर ये 45 बाई टू है तो ये 45 होगा। जैसे आपको बताता हूँ, टू टाइम्स साइन स्क्वायर ए की वैल्यू हम लेते हैं 45 by two equals to one minus cos two times A की वैल्यू कितनी हो जाएगी 45 बाई टू, तो ये कॉस 45 आ जाएगा। आपका एल एच एस में कितना आ गया, टू साइन स्क्वायर, ये 45 बाई टू डिग्री हो गया, और आर एच एस में आप देखेंगे one minus cos forty five by की value one upon root two. आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे और ये आ जाएगी sine square forty five by two की वैल्यू जो आएगी ये आएगी two root, root two minus one, two आपका डिनोमिनेटर में आएगा टू रूट टू। आप इसको सिंप्लीफाई करने के लिए रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो two minus root two upon four आ जाएगा। अब ये इसकी स्क्वायर की वैल्यू निकली है, तो आप साइन 22.5 की वैल्यू निकालना चाहें तो ये तरीका है, टू माइनस, इसको सिंप्लीफाई और भी कर सकते हैं, ठीक है, अपॉन फोर, इसका भी होल रूट होगा, आप इसका रूट वगैरह भी निकाल सकते तो इस तरह से आप आई uh, मीन आप मैनिपुलेट करके इन फार्मूले का यूज़ करके कई हाफ एंगल्स की वैल्यू निकाल सकते हो। जैसे 15 डिग्री की निकाली हमने, जैसे आपसे कोई साइन, आप होमवर्क में ये दो क्वेश्चंस वगैरह कर सकते हो, होमवर्क में आप निकाल सकते हो साइन 105 डिग्री, आप निकाल सकते हो साइन या कॉस 165 डिग्री। कुछ ऐसी वैल्यूज़ आप होमवर्क में निकाल सकते हो और ट्राई कर सकते हो, जैसे 1075 डिग्री की भी आप ट्राई कर सकते हो। तो ये वैल्यू वगैरह कैसे निकालेंगे, तो 1075 के लिए मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। आपने साइन 75, क्योंकि 10 का हाफ एंगल का फॉर्मूला नहीं बताया मैंने, आप ऐसे ट्राई कर लेना, तो मेरे ख्याल से आप इजीली निकाल पाओगे। तो इस तरह से हाफ एंगल के फॉर्मूले से आप यूज़ करके डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज़ निकाल सकते हो कुछ एक हद तक, ठीक है।